हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है इरशाद, आप देख रहे हैं हमेशा के ductline. दोस्तों कुछ नया सिखाऊंगा, वीडियो को लाइक करो, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर दो। आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हो, इस वजह से हमारा वीडियो पर जो है रेशियो चैनल का डाउन हो गया, चैनल मेरा डेड हो गया, मरने वाला है लगभग समझ लो, क्योंकि लाइक नहीं करते हो तो उससे होता है क्या है, यूट्यूब आगे भेजता नहीं है। तो यहाँ पे देखो हमने लिख रखा है center taper square feet, ठीक है। तो center taper का स्क्वायर फीट और स्क्वायर मीटर किस तरह से निकलेगा उसी के बारे बताऊँगा, हमारे साथ बने रहिए। तो साइज जो है हमारा पंद्रह सौ बाई एक हज़ार है और एक हज़ार बाई एक हज़ार यहाँ पे देखो डायग्राम बना रखा है हमने, इस तरह होता है center taper, ठीक है। तो इसका स्क्वायर फीट निकालना है और स्क्वायर मीटर, ठीक है। तो इसको मैं एक ये बता दूं कि इसको अगर स्केल सीट में फिक्स करना हो तो उसमें क्या होता है कि width plus height plus width plus height बरोबर पैरामीटर इंटू लेंथ होता है, ठीक है। इतना अगर स्केल सीट में फिक्स करोगे तो इस तरह से करना पड़ता है, ठीक है। तो विड्थ हम समझ लेते हैं, पहला जो है वो है मेरा पंद्रह सौ, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे पंद्रह सौ प्लस हाइट, हाइट जो है जो साइड का होता है उसको हाइट बोला जाता है, डबल जो होता है वो है एक हज़ार इधर का, तो ये है एक हज़ार, ठीक है। फिर दूसरा वाला विड्थ जो है ये हो गया, अगर हम देखें तो ये हो गया विड्थ, ये हो गया, और इधर का हाइट हो गया, और इधर का हाइट हो गया, ठीक है। तो दूसरा विड्थ जो है वो है मेरा वो हज़ार है, फिर दूसरा हाइट भी है वो हज़ार है, ठीक है, यहाँ पे इस तरह से। तो जब इसको बरोबर करोगे आप तो जो भी आएगा उसको पैरामीटर बोला जाता है, ठीक है। तो ये हमारा आ जाएगा टोटल पैंतालीस सौ, ठीक है। ये जो है ये पैरामीटर हो गया ये वाला, हाँ, यहाँ पे जगह नहीं बचा, ठीक है। उसके बाद इसको क्या करना होता है, इन लेंथ से इंटू करना होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे हमने लिखा है, इसको करना होता है इंटू लेंथ, ठीक है। तो ये इस पीस का जो लेंथ है, कटिंग लेंथ जो है वो है छः सौ, ठीक है। लेकिन जब आप इसको कटिंग करोगे तो आप देखोगे कि यहाँ से यहाँ तक जो है इसका लेंथ है, समझ लो एग्जाम्पल के तौर पे बढ़ता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि छः सौ लेंथ है तो छः सौ ही आएगा, इधर का लेंथ है जो है ये बढ़ जाएगा। तो, तो एग्जाम्पल के तौर पे इसको मैं टोटल ले लेता हूँ एट हंड्रेड, ठीक है, कि मतलब यहाँ से यहाँ तक जो हमारा लपेट आया है वो आया है आठ सौ, हो सकता है कम ज़्यादा भी आए अब जब कटिंग करोगे, मैं एग्जाम्पल सिर्फ बता रहा हूँ, ठीक है। ये रेक्टेंगल डक्टर का center taper है, समझ लो आठ सौ आया। तो अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमारा आया था कितना पैंतालीस सौ पैरामीटर आया था, इसको मल्टीप्लाई करेंगे किससे, आठ सौ के साथ, जो आठ सौ हमारा लेंथ है ये वाला। तो अभी ये पैरामीटर का जगह ये हो गया और लेंथ में आएगा आठ सौ, ठीक है। ये लेंथ नहीं आता, ये लेंथ सिर्फ कटिंग के लिए है, और जब कैलकुलेशन किया जाता है वो यहाँ से यहाँ तक जो भी लपेट आए उसके हिसाब से किया जाता है, ठीक है। तो ये हमारा आठ सौ आया, उसको जब मल्टीप्लाई करोगे फोर्टी फाइव को, मतलब पैंतालीस सौ को आठ सौ से, तो यहाँ पे आएगा वो पॉइंट आएगा three six zero zero point इतना जीरो आएगा, ठीक है। तो टोटल जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये इतना लंबा पॉइंट आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है स्क्वायर मीटर आ चुका है, इस तरह समझ में नहीं आता है बहुत सारे दोस्तों को। तो उसके बाद क्या करना है कि इसको डिवाइड कर देना है, मैं हर वीडियो में बताता हूँ, वन सिक्स जीरो के साथ, ठीक है। छः जीरो होना चाहिए, छः जीरो के साथ जो डिवाइड करोगे तो यहाँ पे आएगा थ्री पॉइंट सिक्स स्क्वायर मीटर, ठीक है। ये स्क्वायर मीटर इस तरह से भी आ जाता है, क्योंकि ये मैं एम एम में करता हूँ हर वीडियो, इसलिए हमें जो है डिवाइड करना पड़ता है वन सिक्स जीरो के साथ, ठीक है। मतलब छः जीरो होना चाहिए, तो ऑटोमेटिक स्क्वायर मीटर निकल जाता है। शॉर्टकट वाला भी बताऊंगा, शॉर्टकट में किस तरह से होता है, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद इसका स्क्वायर फीट निकालना है, तो क्या करेंगे हम यहाँ पे कि थ्री पॉइंट सिक्स स्क्वायर मीटर है ये, इसको मल्टीप्लाई करेंगे टेन पॉइंट सेवन सिक्स है, तो ये जो है ये स्क्वायर मीटर से फीट में आने का ये वाला फॉर्मूला है, ठीक है। ये तो यहाँ पे जो है स्क्वायर फीट आएगा इसका निकल के, वो आएगा thirty eight point seventy three square feet, ठीक है। ठीक है, तो इस तरह से किया जाता है। अगर इसको सेंटीमीटर में करना है तो मैं शॉर्टकट में बता देता हूँ कि जो भी पैरामीटर आए यहाँ पे, समझ लो कि ये कितना आया, पैंतालीस सौ आया, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको फोर पॉइंट फाइव करेंगे, ठीक है। डायरेक्ट यहाँ पे पॉइंट लगाएंगे और इसको मल्टीप्लाई करेंगे किससे, लेंथ कितना आठ सौ है ना, तो ये एक मीटर से कम है, तो ये आएगा zero point eight double zero, ठीक है। जब इस तरह से करोगे तो आपको जो है यहाँ पे three point six square metre direct point आ जाएगा। ये अगर इतना लंबा नहीं करना है तो समझ लो ये पैंतालीस सौ आया या मेरा, तो इसको फोर पॉइंट फाइव कर दिया ना इधर ही, और लेंथ जो है मेरा आठ सौ है, एक मीटर से कम है इसलिए जीरो लगाया, उससे मल्टीप्लाई किया, यहाँ पे स्क्वायर मीटर जो है डायरेक्ट आ जाता है इस तरह से भी, ठीक है। तो ये सेंटीमीटर में हुआ और ये मिलीमीटर में हुआ, तो दोनों में से आपको जो भी प्रोसेस अच्छा लगे उस उस हिसाब से कर सकते हो। और वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ताकि इसी तरह का नॉलेजेबल वीडियो आपको मिलता रहे। आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हो, जिसकी वजह से मेरा चैनल का जो है रेशियो डाउन हो गया। तो होता क्या है कि जब एक लाइक पड़ता है तो यूट्यूब दस लोग को भेजता है वो वीडियो, ठीक है। तो अगर दो लाइक पड़ता है तो बीस लोग को भेज देता है, तो बीस लोग में ऐसा मतलब फिर जाके वीडियो चलता है, ठीक है। तो मैं इतना मेहनत करके वीडियो लेके आता हूँ आप लोग के लिए, आप लोग का भी हक बनता है, फ़र्ज़ बनता है कि वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। और मिलते हैं हम आपसे एक और नई वीडियो के साथ। Thank you.